हलो दोस्तों स्वागत है मारे यूटूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि अगर आप ओन्लाइन टिके जो है All का ओन्लाइन टिके बनाए हैं उसको अगर आप कैंसिल करना चाहते हैं तो उसको जो है कैसे कैंसिल कर सकते हैं आप जो भी website से बनायें जिससे भी आप उसमें बनायें है ticket उसी पे आपको login होना होता है और login होके उसको जो है आप उसको cancel भी कर सकते हैं तो मैंने यहाँ पर एक ticket बनाया है वो IRCTC app से बनाया है तो मैं इस पर IRCTC app से ticket मैंने बनाया है उसको open करके मैं आपको उस ticket को practically इसमें cancel करके बताऊंगा कि आपको कैसे अब इसको cancel कर सकते हैं और इसमें cancel करने के लिए क्या क्या जो है इसमें process रहता है तो चली चलते अपने mobile के screen पर और आपको मैं दिखाते हैं कि कैसे जो है cancel करना है तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं जो है मैं IRCTC जो है एप इसको मतलब डाउनलोड करके रखा है इसको इस पर जो है मैं login यहाँ पर हो लेता हूं और login करने के बाद अगर आप IRCTC app से नहीं बनाये हैं तो जहा जो है आपको login हो जाना है और यहाँ पर login होने के बाद यहाँ पर आपको जो है जहां से आप booking किये हैं जैसे for example मैं यह एप से जो है मैंने ticket बनाया है तो मैं यहाँ पर इस तरह का इसमें interface दीगरत मैं my booking पर जाओंगा और my booking पर तो यह मेरा यहाँ पर देख सकते हैं यह 5 इसमें यही chacunadmica मैं फोट जो है मैंने दो ticket बनाया था विजै पर्सादोह रिता देविका तो मैंने जो है एक आद्मी का मुझे ticket cancel करना था तो मैं यहां पे हैं और यहां पर मस्दूael कते हैं यहां पर इसमें जो भी है iska इसमें government रूम पर दिया हूं आप मुझे सकते है तो यहाँ पर इसमें यह इसमें लिखा हूँ है कि इसको आप ticket cancel करेंगे अउन लाइन वाला तो इसमें जो है, आपकाMon.25 पर्षंट जो है इसमें आपका पेसिझ twenties पर्षंट और यह आपका account में जहां से आपका जो एकाउंट से आपका पैसा कटा है वह एकाउंड में जो है वही एकाउंड में आपका पैसा एड हो जाएगा बाकी का तो अभी जो है और वह आपको एड होने में जो है इसमें तीन से चार दिन का जो है समय लेता है तो यहाँ पे आपको यहाँ पे अपने माई बुकिंग पर जाना है यहां पर में IRCTC मेरा याप उपन है मेरा माई booking पर जाना है फिर आपको जो ticket cancel करना है उस पर आपको किलिक करना है और किलिक करने के बाद यहां पर आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस दिखेगा तो अभी यहां पर आपको देख सकते एक मेरा किलिक करना है थिर के बाद यहां पर देख सकते हैं अगर आप 2 ticket cancel करना चाहते है तो select wall पर एक ही टिकर करना चाहते हैं तो किसी एक पर आप select करके cancel कर सकते हैं तो अभी यहां पर देख सकते हैं यह जो है मेरा the ticket यह मेरा विजय परसात वाला के नहीं को दिखाए कि मैरा कैंसेल यहाँ पे करेंडर्द सुभात auditor करेंगे हैं तौER यहाँ पर यहाँ नीचे आपको एक इनीचरप्ग कर देना है तो यहाँ ओलाइब करने की अधर चीयर आपको यहाँ करने के हैं यहां पर दोनों останов टिकेट जो है क्यों है मैं अक कुझछ यहांint Air नमर मेरा यही है तो इसी तर जो है अपना टिकेट कैंशिल कर सकते हैं और टिकेट कंशिल करने के बाद यहां पर एक मैरा message भी आगिया है कि मेरा जो है 365 रुपे मेरा लगा हुआ था जिसमें कि मेरा 255 रुपे जो है मैरा cancel piece मेरा cancel piece जो है वो charge मेरा cut किये इसमें 205 रुपे मेरा account में جो है 3-4 दिन के अंदर में जो मेरा refund आ जायगा जिस account से मेरा जो हैcción सा कड़ा था टिकड मनाते समय तो इसी तरह जो है आप भी दोस्तों इसमें टिकड कैंसिल कर सकते हैं तो यहां पर जो भी मेरा इसमें टिकड था आपको यहां पर दिखा सकते हैं देख सकते हैं दोनों मेरा जो है टिकड कैंसिल हो चुका है तो आई होप दोस्तों कि यह बिलते हैं नेक्ट वीडियो में वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू